हाव रूफिक्स सैंसंग एसेवेन डूस कॉंफरेंस कॉल नौट वर्किंग प्रॉब्लेम नमस्कार दोस्तों स्वागर अब सभी का तिकिराज यूटुब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है सैंसंग के डिवाइस पे कॉ कॉंफरेंस कॉल नौट वर्किंग प्रॉब्लेम सॉल्फ कर सकते हैं तो दोस्तों यहाँ पर कॉंफरेंस कॉल के रिलेटेट आपको काफी सारे चीज़े जानने को मिल जाएगा क्यों ऐसा प्रॉब्लेम क्रेट होता है कैसे आपको फिक्स करना है कॉंफरेंस कॉल कैसे चल को सब्सक्राइब नहीं कि आए तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकुन को क्लिक करें अगर आप आनलाइन पैसा कामाना चाते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा किसी भी प्रॉब्लेम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्विटर पर फॉलो करके मेसेज कर सकते हैं चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे पहले करना क्या आए अगर कॉन्फरेंस कॉल काम नहीं करते हैं तो दोस्तों अगर आपका कॉन्फरेंस कॉल में यहाँ पर प्रॉब्लेम आ रहा है तो आप सबसे पहले जाए अप से सेटिंग पर क्लिक करना है और mobile password भर देना है ठीक है उसके बाद दोस्तों अपको यहाँ पर बेक करना है बेक करने के बाद आपको एप्स पर एन स्क्रोल डाउन करते हुए आपको फ्रासर नीचे में जाके अपना जो यहाں पार option f1 service का तो उसको open करना है and then आपको storage पर click करना है clear data कर देना है clear data ok करने के बाद ही आपको bake करना है और permission पर जाना है सारे permissions को allow कीजिए permissions allow करने के बाद दोस्तों आप अपने device को restart करें ठीक है restart करें अपना connections के option पर जाए mobile network को 4G पर set कीजिएगा 4G पर set होना चाहिए आपका wall calls enable होना चाहिए ठीक है wall call enable होना चाहिए network 4G मोट पर होना चाहिए उसके बाद जाके आप video call place कीजिए problem fixed हो चुका होगा तो इस तरह किसे दोस्तों conference call not working problem fix कर सकते है by any chance अगर आपको इसके related कोई भी problem आते तो आप जाए दोस्तों आपने software update कर लिजी ठीक है जैसी software update करेगा आपका सारे issues सारे problem solve हो जाएगा तो conference call करने के लिए दोस्तों आपको सबसे पहले तो यहाँ पर एक number को dial करना होता है ठीक है एक number को तो इस तरह के से दोस्तों यह चीज़ काम करते हैं तो call कर दीजिए उसके बाद आपका conference call connect हो जाएगा and then आप conference में बात कर सकते हैं ठीक है तो बस दूस्तों इतना ही solution में आपको आभी के लिए सब्सक्राइब करोंगा अगर कोई भी डिक्कते आते तो आप हमें WhatsApp पर contact कर सकते वाटसेप नंबर स्क्रीन पर आपको डिखाई देगा ठीक है आज के लिए बस इतना ही thanks for watching